पेट कम करना चाहते हो और ऐसा कम करना चाहते हो कि दोबारा पेट निकल के बाहर ना आए। आपकी भी यही क्वेरी है ना? अगर आप भी इसी सवाल का जवाब ढूंढ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में यस जरूर लिख दीजिए, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसा diet plan जो ना सिर्फ आपके पेट के फैट को रिड्यूस करेगा, बल्कि अगर आपकी बॉडी पे एक्स्ट्रा कहीं पे भी फैट है तो अपने आप ढूंढ ढूंढ के निकालेगा और उस फैट को भी रिड्यूस करने में आपको हेल्प करेगा। और अगर आपकी बॉडी में कहीं भी एक्स्ट्रा फैट नहीं है, सिर्फ पेट निकला हुआ है, तो ये आपकी स्ट्रेंथ को बढ़ाएगा, आपकी जो वीकनेस बॉडी के अंदर है उसको कम करेगा और मसल्स को डेवलप करने में आपको हेल्प करेगा। ऑफ कोर्स टमी फैट तो ये रिड्यूस करेगा ही करेगा। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, रेसिपीज के साथ मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी चीज़ आपको कैसे प्रिपेयर करनी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे channel stay fit with abhilasha को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लगातार हमारे चैनल पे आते रहती हैं। क्या आप जानते हो हमारा पेट बढ़ने का कारण क्या होता है? हमारे पेट बढ़ने के यूं तो बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन अगर हम इसको diet के हिसाब से देखें तो अगर आप बहुत ज़्यादा अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट्स खाते हैं, प्रोटीन का इंटेक कम रखते हैं, फाइबर का इंटेक कम रखते हैं, तो आपका जो बेली है वो बाहर की तरफ निकलना स्टार्ट हो जाता है। इसके अलावा अगर लाइफस्टाइल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अगर आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं, चिड़चिड़ाहट बहुत ज़्यादा रहती है, या फिर आपकी नींद पूरी नहीं होती है, गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, तो भी आपको हार्मोन्स इम्बैलेंस होते हैं और आपका पेट निकलना स्टार्ट हो जाता है। कई बार कुछ दवाइयों के साइड इफेक्ट की वजह से भी हमारा पेट बाहर निकलना स्टार्ट हो जाता है, या फिर जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो डिलीवरी के बाद भी आपका पेट निकल जाता है। और कई लोगों का तो ये कम हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का ये कम नहीं हो पाता है। इसका कारण होता है एक तो डिलीवरी के बाद थोड़ा स्ट्रेस भी होता है, खाना पीना भी थोड़ा हैवी साइड पे होता है, और हम अपने आप को उतना फिजिकली एक्टिव भी नहीं करते हैं। इनिशियली हम ज़्यादा diet के बारे में सोचते भी नहीं हैं। तो ये सारे कारण होते हैं आपका पेट निकलने का। ठीक है, आपका कौन सा कारण है कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो अब हम देख लेते हैं हमारा diet प्लान। ये एक सैंपल diet प्लान है। अगर आपको अपने लिए कस्टमाइज diet प्लान चाहिए तो आप मुझे इस नंबर पे मैसेज करके अपने लिए कस्टमाइज diet प्लान बनवा सकते हैं, वो आप पे बेस्ट सूट करेगा। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि अगर हाई साइड ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट मतलब अगर आप चावल, रोटी, सब्जी ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में लेते हैं, प्लस फ्राइड खाना, बाहर का खाना, मोमोज खाना, पिज्ज़ा खाना, समोसे, बर्गर, ये सब चीज़ें अगर अपनी diet में ऐड करते जाते हैं, इसके अलावा अगर आप बिस्किट, नमकीन को भी ज़्यादा अमाउंट में खाते हैं, तो इन सब की वजह से आपका पेट लगातार निकलते जाता है। ठीक है, तो हमें ध्यान रखना है कि हम अपनी diet ऐसी फॉलो करें जिसमें अच्छी मात्रा में प्रोटीन हो और फाइबर हो। जैसे दिन की शुरुआत हम करेंगे दो गिलास गुनगुने पानी के साथ में। ठीक है, अब इस गुनगुने पानी के साथ में आपको क्या लेना है, आपको लेने हैं भीगे हुए मेथी के दाने। रात को आपको मेथी के दाने भिगो के रखने हैं, सुबह आपको ये मेथी के दाने जिसमें आपने वो पानी भिगोया हुआ है वो पानी भी आपको पीना है और जो दाने हैं वो भी आपको चबा चबा के खा लेने हैं।
आ, कितने दाने भिगोने हैं? तो जितनी आपकी उम्र है उतने दाने आप भिगो लीजिए। आपकी उम्र 40 साल है 40 दाने भिगो दीजिए, 35 साल है 35 दाने भिगो दीजिए, ठीक है। सुबह उठ के आपने ये दाने खा लिए। अब मेथी खाने से क्या होता है, मेथी खाने से आपकी बॉडी में जो इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है वो थोड़ा सा कम होना स्टार्ट हो जाता है। प्लस इसमें फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है, तो आपको बहुत ज़्यादा भूख नहीं लगती, क्रेविंग्स चीज़ों की नहीं होती हैं। पहली चीज़ आप जो भी अपने मुंह में डालते हैं उसका आपके शरीर पे बहुत ही अच्छा और पॉजिटिव असर हमेशा पड़ता है। तो अपने दिन की शुरुआत हमेशा इस तरीके के हर्ब से आपको करना चाहिए, ना कि चाय कॉफ़ी के साथ में। तो आपने सुबह सुबह दो ग्लास गुनगुना पानी पी लिया, साथ में मेथी वाला पानी भी पी लिया है और मेथी के दाने भी आपने खा लिए हैं, ठीक है। आ, इसके बाद आ जाते हैं हमारे फर्स्ट मील यानी कि हमारे ब्रेकफास्ट पे। ब्रेकफास्ट में मैं यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दे रही हूँ, जो आपको अच्छा लगे वो आप ले लेना। पहला ऑप्शन है इसमें उबले हुए काले चने, जो कि आप लगभग एक छोटी कटोरी जो हमारे घर में मीडियम साइज की होती है वो आप ले सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे उबला हुआ मूंग का दाल, यहाँ पे आपको ग्रीन वाली अक्खा मूंग, साबुत मूंग जो होती है वो आपको यूज़ करनी है। कैसे यूज़ करनी है ये मैं अभी आपको बताऊंगी। और तीसरा यहाँ पे आप ले सकते हैं मूंग की दाल का चीला। इन दोनों चीज़ों की रेसिपी मैं आपके साथ में अभी शेयर करने वाली हूँ विद द क्वांटिटी कि आपको कितनी क्वांटिटी में खाना है, कितनी क्वांटिटी में बनाना है। तो चलिए किचन में चलते हैं, दोनों चीज़ों की हम रेसिपी देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स हम आ गए हैं किचन में। कढ़ाई हमने एक ले ली है, इसकी जगह पे आप कुकर भी ले सकते हैं। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी, ठीक है। बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं डालना, जितना मिनिमम आप डाल सकते हो उतना मिनिमम आपको घी का इस्तेमाल करना है इसमें। एक चम्मच घी हमने इसमें डाल लिया। जब ये घी थोड़ा गर्म हो जाएगा तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा, ठीक है, लगेगा। अभी देखो जीरा ये अच्छे से चटक गया है। अब यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा प्याज, जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसको आप अवॉइड भी कर सकते हैं। पर्सनली मुझे इसमें प्याज का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो मैं हमेशा प्याज को इसमें यूज़ करती हूँ। यहाँ पे ध्यान रखना, अभी गैस का फ्लेम आप थोड़ा कम कर दीजिए। आपको प्याज को एकदम पूरा अच्छे से नहीं भूनना है, जैसे हम सब्जी के लिए भूनते हैं ना वैसा नहीं भूनना है। हल्का सा इसको सिर्फ हल्का सा गुलाबी हो जाए, मतलब बस उतना भूनना है। अब इसमें हम डाल रहे हैं ये टमाटर। यहाँ मैंने ये एक छोटा टमाटर लिया है। टमाटर को डाल के इसको हल्का हल्का सा इस तरह से भून लेंगे। टमाटर को भी बहुत ज़्यादा आपको भूनना नहीं है, एकदम ऐसे नहीं करना कि बिल्कुल ऐसे लसेदार हो जाए, उतना नहीं। थोड़ा सा गैस का फ्लेम तेज कर लीजिए ताकि जो टमाटर है ना वो एकदम घुले नहीं इसमें। देखिए प्याज और टमाटर थोड़े थोड़े भून गए हैं, पूरे प्रॉपर आपको सब्जी के जैसे नहीं भूनने हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से गाजर। इसको भी आपको इसी तरह से हल्का हल्का भूनना है, क्योंकि गाजर जो होता है थोड़ा कड़ा होता है, तो इसको हमें थोड़ा सा ज़्यादा भूनना पड़ेगा प्याज और टमाटर से, ठीक है। हालांकि एकदम से गलाना हमें इसको भी नहीं है।
अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से मटर के दाने, बहुत ज़्यादा नहीं डालने क्योंकि ऑलरेडी जो इसमें हमारा मेन इंग्रेडिएंट है वो प्रोटीन में काफ़ी रिच है, तो बहुत ज़्यादा मटर के दाने यूज़ नहीं करने हैं। अगर इनमें से कोई चीज़ आपके पास नहीं है ना, सपोज कि गाजर नहीं है या मटर नहीं है, तो उसको आप अवॉइड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी मिर्च, एक छोटी हरी मिर्च काटी है मैंने। अगर आप बहुत ज़्यादा तीखा खाते हैं तो थोड़ी सी हरी मिर्च आप ज़्यादा डाल सकते हैं। अब देखिए बहुत अच्छे से भुन गया है, भुनने की इसमें खुशबू भी आने लगी है। अब इसमें डालेंगे हम हमारा मेन इंग्रेडिएंट दैट इज मूंग दाल के स्प्राउट। देखिए ये स्प्राउट ना अभी तीन दिन के स्प्राउट हैं अभी, क्योंकि मौसम उतना ज़्यादा गर्म नहीं है तो तीन दिन लगे इतना स्प्राउट निकलने के लिए, ठीक है। तो ये आपको यूज़ करने हैं। जो ये स्प्राउट है ना मूंग की दाल के, ये फाइबर और प्रोटीन दोनों में बहुत ज़्यादा रिच है। विटामिन बी ट्वेल्व इसमें बहुत अच्छी मात्रा में होता है, जो कि आपकी मसल्स को ग्रोथ भी देता है, आपकी मसल्स को स्ट्रांग भी बनाता है। इस तरह से इसको डालने के बाद हल्का सा इनको भूनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप इसमें थोड़ा कम ही डालिए क्योंकि ज़्यादा तेज अगर नमक हो जाएगा ना तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसको हम बिल्कुल लाइट फूड बना रहे हैं, हल्का बना रहे हैं, तो आपको इसको इसी तरीके से हल्के से नमक के साथ में बनाना है। अब आपको इसमें डालना है सिर्फ दो चम्मच पानी, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ दो चम्मच पानी डालेंगे बिल्कुल कम फ्लेम पे, ठीक है। इस तरह से दो चम्मच पानी डाल के इसको इस तरह से हल्का सा घुमा मिला दीजिए। सब चीज़ों को एक जगह पे इकट्ठा करिए। जो भी आपको मसाले डालने हैं तो वो आप इसी वक्त पे डाल दीजिए और बस अब हम इसको ढक देंगे सिर्फ तीन मिनट के लिए। तीन मिनट पकाने के बाद फिर मैं आपसे मिलती हूँ। सो फ्रेंड्स लगभग तीन मिनट हो गए हैं। अब हम इसको खोल के देखेंगे ढक्कन को। ये देखिए कुक हो गया है। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो ये दाल ऐसे हो जाएगी, बिल्कुल मतलब लसलसी हो जाएगी, आपको खाने का मन भी नहीं करेगा। तो बस ये देखो बन के तैयार है। और लास्ट में अब हम इसमें डालेंगे मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट, जो कि इसको टेस्टी भी बनाएगा और क्रंची भी बनाएगा, ये मूंगफली के दाने, ठीक है। ये आपको इसमें ऐड करने हैं, इसके टेस्ट को भी बढ़ाएंगे। और जब बीच बीच में ये मुंह में आते हैं ना क्रंची क्रंची, बहुत ही ज़्यादा यम यम लगते हैं। तो ये आपका आज का ब्रेकफास्ट बन के रेडी है। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप आज तक ये सोच रहे थे कि मूंग की दाल को खाना बोरिंग होता है, तो एक बार इसको इस तरह से बनाना और ज़रूर से खाना, ठीक है। आप अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप धनिया की गार्निशिंग भी कर सकते हैं। मेरे पास आज धनिया नहीं है तो मैंने इसमें गार्निशिंग नहीं की है।
तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी बनाना। हम सारी चीज़ों को अच्छे से मेज़र करेंगे, कौन सी चीज़ कितने ग्राम में है, कप में वो कितना आपको, कप से अगर आप मेज़र करेंगे तो कितना वो पड़ेगा, और हर चीज़ की कैलोरीज मैं आपको यहाँ पे बताती रहूँगी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे मूंग की दाल के स्प्राउट्स लिए हैं। जो ये स्प्राउट्स हैं ये इस तरीके से होने चाहिए, थोड़े लंबे लंबे धागे उसमें निकले होने चाहिए, करीब आधा इंच के आसपास ज़रूर आप इसके धागे निकालिए। जब आप ये धागे निकालते हैं तब इसका जो प्रोटीन है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो मैं ये चाय वाला कप यहाँ पे ले रही हूँ ताकि आपको एग्जैक्ट मेज़रमेंट पता चले कि पचास ग्राम एक्चुअली में अगर आप कप से नाप रहे हैं तो कितना होगा। तो अभी आप देख सकते हो ये लगभग फोर्टी वन ग्राम, फोर्टी ग्राम अभी हो गया है और हमें इसको फिफ्टी ग्राम करना है। यानी कि अगर जो चाय वाला कप है इसको आप अच्छे तरीके से भरेंगे थोड़ा दबा दबा के तो ये लगभग आपका पचास ग्राम के आसपास हो जाएगा। अभी आप ये देखिए पूरा कप, ये चाय वाला कप है हमारा, इसको मैंने अच्छे से प्रेस कर करके भर लिया है और ये यहाँ पे पचास ग्राम जो हमारे स्प्राउट्स है ये हो गया। अगर आपके पास किचन स्केल नहीं भी है तो लेने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं आपको आइडिया दे रही हूँ कि इस तरह से चाय वाला कप आपको अच्छे से भर लेना है। पचास ग्राम जो हमने ये स्प्राउट लिया है इसमें ओनली पंद्रह कैलोरीज़ हैं, यानी कैलोरीज़ में बहुत ही कम है। एक ग्राम इसमें प्रोटीन है जो कि प्रॉपर प्लांट प्रोटीन है, तीन ग्राम इसमें कार्बोहाइड्रेट है और इसमें विटामिन सी बहुत अच्छी मात्रा में होता है, करीब चार ग्राम इस पर विटामिन सी आपको मिल जाता है। अब यहाँ पे हमारा जो अगला इंग्रेडिएंट है उसको हम मेज़र करेंगे जो कि है पनीर। पनीर जो यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये होममेड पनीर है। टोंड वाला दूध मैंने लिया था और उसका हमने रात को पका के उसको मलाई उतार के फिर जो सुबह दूध बचा है उसका हमने ये पनीर बनाया, यानी कि ये लो फैट पनीर है। और इसको भी हम मेज़र कर लेंगे। जो पनीर हमें यहाँ पे लेना है ये भी हमें 50 ग्राम पनीर लेना है और 50 ग्राम पनीर में लगभग एक सौ उनतीस कैलोरीज़ होते हैं, 15 ग्राम इसमें प्रोटीन होता है। तो प्रोटीन का ये बहुत ही अच्छा सोर्स है। जिन लोगों को पनीर सूट नहीं करता या मिल्क प्रोडक्ट वो नहीं ले सकते हैं, वो लोग इसकी जगह पे सोया चंक्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आप ये देखिए यहाँ पे ये हमने करीब 50 ग्राम ये हमने पनीर ले लिया है। अब अगर मैं इसका कप से आपको मेज़रमेंट बताऊँ तो जो हमारा ये चाय वाला कप है इसको आप देखोगे तो एक करीब आधा कप के आसपास है, यानी आधा कप अगर आप लेते हो तो ये आपका लगभग 50 ग्राम पनीर हो जाता है। कोशिश कीजिए कि आप लो फैट पनीर लें क्योंकि पनीर में फ़ैट काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में होगा और ये पूरी तरह डिपेंड करेगा आप दूध कौन सा ले रहे हो। टोंड वाला दूध से आप बनाइए तो उसमें आपका जो फ़ैट है वो थोड़ा सा कम रहेगा। अब हम मीज़र कर रहे हैं हमारा अगला ingredient, that is runner beans. Runner beans की जगह पे आप और भी सब्जियां इस्तेमाल कर सकते हैं, इनको आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि अगर आप 50 ग्राम बीन्स यहाँ पे लेते हो तो इसमें सिर्फ ट्वेंटी फाइव कैलोरीज़ होती है, दो ग्राम इसमें प्रोटीन होता है। प्रोटीन इसीलिए इसमें होता है क्योंकि ये सोयाबीन की फलियाँ होती हैं, इसकी जगह पे आप कोई और बीन्स का भी आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए 50 ग्राम बीन्स कितना होता है, तो जो हमारा ये चाय वाला कप है इसी से हमने देखो मेज़र किया है यहाँ पे, तो लगभग ये एक कप के आसपास है, पूरा ऊपर तक भर गया है, लेकिन बहुत दबा दबा के नहीं भरा है, बट उसमें ये 50 ग्राम हो गया है। ठीक है, इसको आप थोड़ा सा चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, बट इतना भी लेंगे तो चलेगा, और जो कोई सब्ज़ी आप चाहें इसमें आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये एक मिक्सर जार ले लिया है और जो हमने मूंग की दाल के स्प्राउट्स लिए थे फिफ्टी ग्राम्स, वो हम स्प्राउट्स इसमें डाल देंगे। और साथ में यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक हरी मिर्ची। हरी मिर्ची इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए भी है और विटामिन सी का बहुत अच्छा सोर्स है। आप चाहें तो इसकी जगह पे लाल मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, but I will recommend you कि आप ग्रीन चिली का इस्तेमाल कीजिए। थोड़ा सा पानी डाल के आप इसका एक पेस्ट बना लेंगे स्मूथ, बहुत पतला नहीं होना चाहिए, है ना। थोड़ा सा पानी आपने देखा यहाँ पे मैंने बिल्कुल ज़रा सा पानी यूज़ किया है और बस इसको अब हम ग्राइंड कर लेंगे। सो, ये देखिए अच्छे से ग्राइंड हो गया है, एक अच्छा पेस्ट की फॉर्म में ये आ गया है। इसको अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे।
और इसको थोड़ा सा फूलने के लिए, सेट होने के लिए ढक के थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम अपना मसाला रेडी कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं किचन में और यहाँ पे आ, मैंने कढ़ाई ले ली है। इस तरह का एक कढ़ाई आप ले लीजिए और इसके बाद हम इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा, आधी चम्मच या इससे भी कम हम यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप ये देख सकते हो मैंने जस्ट ये चम्मच अपने घी के डब्बे से निकाली है, भरा भी नहीं है इसको, बस हल्का सा अपनी जो कढ़ाई है उसको चिकना कर लेंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल मत करना क्योंकि घी और तेल, चाहे आप कोई सा भी तेल या कोई सा भी घी ले रहे हो, मैं यहाँ पे देसी घी ले रही हूँ, सभी में कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा घी तेल का यूज़ नहीं करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक छोटी सी प्याज। एक छोटी प्याज में लगभग दस कैलोरीज़ होते हैं, टेस्ट को इन्हेंस करती है। अगर आपको प्याज पसंद नहीं है तो आप इसको यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। प्याज को हल्का सा यहाँ पे हम सौटे कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सौटे करेंगे। और जो बीन्स हमने ली थी वो बीन्स भी हम यहाँ पे डाल देंगे और उनको भी हम हल्का हल्का करके इस तरीके से भून लेंगे। लगभग दो मिनट तक इस तरीके से इन दोनों चीज़ों को चलाने के बाद इनको थोड़ी देर के लिए हम ढक के पका लेंगे। अगर आपकी कढ़ाई नॉनस्टिक नहीं है तो आप हल्का सा यहाँ पे पानी के छींटे दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको इस तरीके से ढक दीजिए और सिर्फ इनको दो से तीन मिनट के लिए हम ढक के पकने देंगे। सो दो मिनट हो गए हैं और आप ये देखिए सब्जियाँ हल्की सी मुलायम हो गई हैं, मतलब हमें इन्हें एकदम से गलाना भी नहीं है और एकदम ऐसे कच्चे भी ना रहे, बस इसको हल्का सा मतलब ये सॉफ्ट हो जाए, बस इतना हमें इसे पकाना है। अब जो पनीर हमने यहाँ पे लिया था फिफ्टी ग्राम, वो पनीर भी हम इसमें यहाँ पे ऐड कर देंगे और बस हल्का सा इसको इस तरह से सब्जियों के साथ में मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे हल्का सा नमक, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है, जितना आप नमक हल्का रखोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, आपको ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम कम होगी। बस नमक को इस मसाले में अच्छे तरीके से मिला के अब इसको एक साइड में हम कर देंगे। आप चाहें तो इसमें और मसाले भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि आप खाने को जितना हल्का रखते हो, मिर्च मसाले जितने आप हल्के रखते हो, उतना आपके सेहत के लिए अच्छा होता है। जितना सादा खाना होगा उतना आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। अब यहाँ पे हमने ये अपना तवा ले लिया है और जो हमने ये मूंग की दाल का मिक्सचर बना के रखा था, ये मिक्सचर हमने ले लिया है। अब इस मिक्सचर में भी हम जो ज़रूरी मसाले हैं वो ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें मैं यहाँ पे मिला रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक। ध्यान रखिए कि नमक आपने मसाले में भी ऐड किया है तो उसी हिसाब से नमक को रखिए थोड़ा सा हल्का। थोड़ी सी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अजवाइन। अगर आपको गैस ब्लॉटिंग की दिक्कत होती है तब तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और साथ ही जो अजवाइन है वो एक नेचुरल फैट बर्नर है, तो ज़रूर आपको इसमें इस्तेमाल करना चाहिए। और चुटकी भर मैंने इसमें यहाँ पे थोड़ा सा जीरा डाला है, कच्चा जीरा डाला है, आप चाहें तो यहाँ पे भुना जीरा भी डाल सकते हैं। और बस इन सब सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। आपने देखा मैं कितने कम इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ कर रही हूँ, आपको भी इसी तरीके से कम से कम इंग्रेडिएंट के साथ में इसको प्रिपेयर करना है और फिर आप देखना इसका जो ऑथेंटिक टेस्ट आएगा ना, आपको बिल्कुल मज़ा आ जाएगा खा के। तो सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है और अब हम इसके चीले बनाना स्टार्ट करेंगे।
यहाँ पे मैंने ये करीब एक चमचा जो हमारा दाल वाला चमचा होता है उससे मैंने ये बैटर लिया है। इस तरीके के जो चमचे होते हैं लगभग हर घर में बराबर बराबर ही क्वांटिटी में होते हैं। तो बस आपको इसी से ये चीला प्रिपेयर करना है। तवे पे आप डालिए और इस तरह से पूरा गोल गोल इस तरह से इसको घुमाते हुए लेयर को थोड़ा सा पतला कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से इसको अच्छे से आप फैला लीजिए, जितना पतला करके फैलाएंगे उतना अच्छे से ये सेक जाएगा। और इतने बैटर से जितना भी हमने लिया है करीब आपके चार चीले बनेंगे, लेकिन आपको ये सिर्फ दो ही चीले खाने हैं एक बार में, ठीक है। ब्रेकफास्ट में ले रहे हैं तो भी और डिनर में अगर आप ले रहे हैं तो भी। तो देखिए चीला हमने बहुत अच्छे से फैला दिया है और अब इसको हम इस साइड से पकने देंगे। स्टार्टिंग में आप जो इसका फ्लेम है वो कम रखिए और फैलाने के बाद आप फ्लेम को फुल कर लीजिए। करीब दो मिनट हमने इसको रखा है और ये देखिए ये चीला जो है अभी तैयार होने लगा है। देखिए दो जैसे जैसे ये तैयार होता जाएगा ना वैसे वैसे ये साइडों से अपने आप को तवे से खुद ही अलग करते जाएगा। अब ये एक तरफ से हमने इसको अच्छे से सेक लिया है। अब बस इसको आप पलट के दूसरी तरफ से हल्का सा सेक लीजिए, बहुत ज़्यादा सेकने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इस तरह से अगर आप इसको प्रिपेयर करेंगे तो आपका चीला टूटेगा भी नहीं। कई लोगों को शिकायत होती है कि मूंग की दाल का चीला टूटता है, तो I do I think कि आप या तो उसका घोल बहुत पतला कर लेते होंगे या बहुत उसको आप टाइट रहने देते होंगे, तब शायद ही से टूटता होगा। अदरवाइज़ बहुत ही प्यारा सा एकदम सॉफ्ट सा क्रंची सा आपका ये चीला बन के तैयार होता है। फिर देखिए दोनों तरफ से हमने इसको सेक लिया है। अब जो हमने स्टफिंग तैयार की थी पनीर और सब्जियों की, वो स्टफिंग हम इसके अंदर लगाएंगे। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि पनीर की जगह पे आप सोया चंक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर इसकी जगह पे पता है आप उबले हुए Rajma या उबले हुए चने, काले चने, इनकी भी स्टफिंग आप इसके अंदर दे सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। बस ये देखिए हमारा ये फर्स्ट क्लास सा हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है।
तो इस तरह से जो ये हमारा एक चीला विद स्टफिंग जो यहाँ पे तैयार हो रहा है, तो ये करीब हमारा 120 कैलोरी का बन रहा है। अगर आप ये दो खाते हैं इतनी स्टफिंग के साथ में, तो ये आपका 240 कैलोरीज़ का आपका ये चीला प्लस स्टफिंग हो जाएगा। और अगर आप एक छोटी कटोरी दही साथ में लेते हैं तो करीब 60 से 70 कैलोरीज़ आपकी दही में आती हैं। तो इस तरह से 300 कैलोरीज़ में ये आपका परफेक्ट ब्रेकफास्ट बन के रेडी हो गया है, full of fibre, full of protein, full of complex carbohydrate, including बहुत सारे मिनरल्स एंड विटामिन्स। तो ये जो रेसिपी है ये आप अपने ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं, लंच में भी ले सकते हैं, या फिर आप इसको अपने डिनर में भी ले सकते हैं। wait loss कर रहे हैं तब भी आपके लिए बहुत अच्छा है, मेंटेनेंस पे हैं तब भी आप इसको ले सकते हैं, किसी भी तरीके का health इशू है हर कंडीशन में आप इसको ले सकते हैं।
तो ये आपका ब्रेकफास्ट हो गया। ये जो आपका ब्रेकफास्ट है ये काफ़ी हाई साइड ऑफ प्रोटीन है। यहाँ पे चने की रेसिपी मैंने आपको नहीं बताई है because ये चने जैसे हम लोग नवरात्र वगैरह बनाते हैं ना, काले चने उबाल के थोड़ा मसाला वसाला मिला के, प्याज टमाटर मिला के, वैसे आपको टेस्टी तरीके से खाना है। diet का मतलब ये नहीं है कि आप बोर खा रहे हैं, कुछ ऐसा खा रहे हैं जिसको खाते हुए आपको बड़ा जोर सा पड़ रहा है। diet मतलब ऐसा खाना जो कि आपको इंटरेस्टिंग लगे, खाने में भी मज़ेदार हो और आपको फ़ायदा भी दे।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट के बाद और आपके लंच के पहले आपको लेना है कोई भी एक सीजनल फ्रूट। एक आप इसमें संतरा लेंगे तो बहुत अच्छा है, या फिर आप अमरूद ले सकते हैं, एक सेब ले सकते हैं, या फिर 200 ग्राम तक आप पपीता ले सकते हैं। ये फाइबर में काफ़ी रिच है, तो आपको जो एकदम से बहुत तेज जो आपको भूख लगती है वो आपको नहीं लगेगी आपके लंच के टाइम में। ठीक है, तो ये आपने ले लिया। इसके बाद आ जाते हैं अपने लंच में। लंच में आपको क्या खाना है ये तो मैं आपको बताऊंगी बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि लंच के पहले आपको क्या खाना है, यानी लंच की शुरुआत आपको कैसे करनी है। लंच की शुरुआत आपको करनी है एक फुल प्लेट सलाद के साथ में। हम लोग अक्सर क्या करते हैं, एक खीरा काटा, सबने मिलके एक एक दो दो पीस खाया और हमें लगता है हमारा सलाद हो गया, बट नहीं, हमें सलाद कैसे खाना है, एक खीरा, एक गाजर और करीब पचास ग्राम के आसपास बीटरूट और एक छोटा कच्चा प्याज, इतना सलाद आपको अकेले अपने लिए खाना है। जितना ज़्यादा अमाउंट में आप फाइबर खाओगे उतनी ही आपकी जो भूख है वो थोड़ी कम हो जाएगी, क्रेविंग्स आपको नहीं होंगी। जो आप होता है ना कि डाइट फॉलो करते करते आपको लगता है तो चाय पी लूँ, थोड़ा सा नमकीन खा लूँ, थोड़ा सा मीठा खा लूँ, ये जो क्रेविंग्स होती है ये होती है फाइबर की कमी की वजह से। तो ये आपको नहीं होगी अगर आप फाइबर सही मात्रा में लेंगे। फाइबर आपको कहाँ से मिलेगा? फाइबर आपको मिलेगा छिलके वाली दालों से, सलाद से, सब्जियों से। ठीक है, तो हमने ले लिया भर प्लेट सलाद पहले। उसके बाद हम लेंगे लंच। लंच में अगर आपको ज़रूरत लग रही है तो आप एक रोटी रागी की ले सकते हैं, ज़रूरत नहीं लग रही है जो भी दाल सब्जी बना है वो आप दो कटोरी ले सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बात आती है कि हमें दाल बनाना कैसे है। तो देखो Rajma की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, मैं इसी वीडियो के लास्ट में लिंक दे दूंगी, एक बार चेक जरूर कर लेना। ठीक है, उस तरीके से आपको Rajma, छोले, काला चना, लोबिया, मटर जो भी आप बना रहे हैं आपको उसी सेम रेसिपी से बना लेने हैं। ठीक है, दाल कैसे बनानी है इसके लिए चलिए किचन में चलते हैं।
सो फ्रेंड्स, लंच बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने ली है ये चने की दाल। ठीक है, तो अगर आप अकेले के लिए खाना बना रहे हैं तो आप आधा कप चने की दाल ले सकते हैं, वरना ये रेसिपी ऐसी है कि आप पूरे घर के लिए एक साथ बना सकते हैं, आपको अपने लिए अलग से कुक करने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि मुझे पता है ज़्यादातर महिलाओं की ये दिक्कत होती है कि अलग से अपने लिए हमें कुक ना करना पड़े, ऐसा कोई डाइट बताओ, तो उसी के हिसाब से बता रही हूँ। ये आपको ले लेनी है। मैं अपने सारे घर के मेम्बर के लिए बना रही हूँ, तो मैंने इस कटोरी से ये एक कटोरी चने की दाल ली है। ठीक है, इस दाल को आपको तीन से चार घंटे पहले आपको भिगो के रख देना है और भिगोने के बाद ये दाल इस तरीके से फूल जाएगी, ये देखिए। ठीक है, इसको भिगोए हुए करीब तीन से चार घंटे हो गए हैं। तो इस दाल को अब हम एक कुकर में डाल लेंगे। जिस पानी में आपने दाल भिगोई है उस पानी को फेंकना नहीं है, दाल को पहले आपको धोना चाहिए और धोने के बाद अच्छे पानी में आपको उसको भिगो देना है, ताकि जो पानी है जिसमें आपने दाल भिगोई है वो आपको फेंकना ना पड़े। क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं ना तो दाल का काफ़ी न्यूट्रिशन उस पानी के साथ ही बह जाता है। तो ध्यान रखना कि आपको जो भिगोया हुआ पानी है जिसमें आपने दाल भिगोई है वो आपको यूज़ कर लेना है। ठीक है, तो दाल को हमने इसमें डाल दिया है। अगर आप चने की दाल कम पसंद करते हैं या नहीं खाते हैं या आपको इससे गैस वगैरह कोई प्रॉब्लम होता है तो इसकी जगह पे आप मूंग की या अरहर की दाल भी ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने ये लौकी ली है, तो करीब ये आधा किलो लौकी है। अगर आप अकेले के लिए बना रहे हैं तो आप ढाई सौ ग्राम लौकी का इस्तेमाल कर सकते हैं।
ठीक है, अब इस लौकी को भी हम इस दाल के साथ ही यहाँ पे डाल देंगे। अब मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है और इसको मैंने काट लिया है, इसको भी मैं साथ में यहीं पे इसी में ही डाल दूँगी। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ नमक, तो नमक तो आप जिस हिसाब से खाते हैं, जितना आपके खाने की क्वांटिटी है उसके हिसाब से आप डाल दीजिए। नेक्स्ट हल्दी, जो कि हमारे हर खाने में जाता ही जाता है। अब ये दो हरी मिर्चें मैंने ले ली हैं, इनको आप ऐसे ही तोड़ के इसमें डाल दीजिए। हरी मिर्च की जगह आप लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे मैंने लिया है ये भुना जीरा। बस अब हम इसमें एक एक गिलास के आसपास पानी डाल देंगे और बस अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तो उसे तीन सीटी आने तक हमें इसको अच्छे से पका लेना है। उसके बाद आपको ये पूरी फैमिली के लिए कैसे बनाना है और आपको कैसे खाना है, कितनी क्वांटिटी में खाना है, किस चीज़ के साथ खाना है, सारी चीज़ें आपको आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले इसको सीटी लगा के इसको हम गला लेते हैं और फिर मैं आपसे दोबारा मिलती हूँ।
सो फ्रेंड्स, दाल में तीन सीटियाँ आ गई हैं और मेरे हिसाब से ये बन गई होगी अभी। एक बार इसको खोल के देख लेते हैं। ये देखिए, दाल लौकी सब कुछ बहुत अच्छे से गल गया। हल्का सा इसमें इस तरीके से चमचे से इसको इस तरह से चला देंगे।
ठीक है।
अब यहाँ पे दो चीजें आती हैं। देखो आप, आप या जो भी कोई आपके घर में वेट लॉस पे है उसको इसी तरीके से इसको खाना है।
है।
बाकी फैमिली मेंबर्स के लिए अब आप इसमें प्याज का, लहसुन का जैसा भी आप तड़का देते हैं अपने हिसाब से आप तड़का देके इसको रेडी कर सकते हैं। अब बात आती है कि यह आपको कितना खाना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके की जो मीडियम साइज की कटोरी होती है ना अपने घर में, कटोरी से आपको दो कटोरी ये दाल खाना है और इसके ऊपर से आपको एक चम्मच देसी घी डालना है, क्योंकि घी आपकी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है। और देखो इसमें हमने चने की दाल का इस्तेमाल किया जो कि प्रोटीन में काफी रिच है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट में काफी रिच है। तो जो एक दिक्कत आती है ना कि भाई हमें वीकनेस हो रही है, हम डाइटिंग कर रहे हैं तो वीकनेस हो रही है, वो वीकनेस आपको बिल्कुल भी नहीं होगी।
ये हो गया हमारा लंच। लंच के बाद आपको बहुत ज़रूरी है लेना एक cup detox drink. Detox drink कौन सा लेना है, इसकी भी पूरी रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। तो चलिए पहले आप रेसिपी देख लीजिए, उसके बाद आपको इससे रिलेटेड और बहुत सारी चीज़ें बतानी है।
इसको प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे। इस पैन में हम डालेंगे एक गिलास पानी। पानी को हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। इस पानी की क्वांटिटी को आप बढ़ा भी सकते हो, जितने कप आपको ग्रीन टी बनानी है उसी हिसाब से आप पानी रख लीजिए। अब इस पानी में हमें डालने हैं कुछ पत्ते तुलसी के। तुलसी लगभग हम सबके घर में अवेलेबल होती है, घर में नहीं होगी तो आसपास में आपको आराम से मिल जाएगी। पाँच से सात पत्ते आपको तुलसी के डालने हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट्स में रिच होती है और आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है। साथ ही साथ जिन लोगों को गैस की प्रॉब्लम रहती है उनको भी तुलसी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। अब इसके बाद हमें इसमें डालना है एक चम्मच सौंफ, हरी वाली सौंफ, ये आपको हर घर में मिल जाएगी। माउथ फ्रेशनर के तौर पे हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये आपको एक चम्मच सौंफ पानी में डाल देनी है और इसको अच्छे से बॉईल करना है। ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है, आपके डाइजेशन को बेटर करती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा गैस की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, तब सौंफ आपके लिए बहुत अच्छा वर्क करती है। अब इस पानी को आपको अच्छे से बॉईल कर लेना है। कम से कम पाँच मिनट आपको इस पानी को अच्छे से बॉईल करना है। अभी आप देखोगे इसका कलर पूरी तरीके से चेंज हो गया है।
अब इस पानी को हमें एक कप में छान लेना है। अब आप देखोगे इसका जो कलर है बिल्कुल मार्केट के ग्रीन टी जैसा है, या कहिए कि उससे भी अच्छा आया है। इसको आप ऐसे भी पी सकते हैं। अगर आप इसको ऐसे नहीं पीना चाहते या इसके टेस्ट को इन्हेंस करना चाहते हैं तो आप इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ सकते हैं, या फिर आप इसमें एक चम्मच हनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आप इसको वेट लॉस के लिए पी रहे हैं तो इसमें हनी का इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए, नींबू का इस्तेमाल आप डेफिनेटली कर सकते हैं। ये ग्रीन टी आपके सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो गई, कुछ भी आपको मार्केट से नहीं लाना पड़ा, कोई भी आपका एक्स्ट्रा पैसा इसमें खर्च नहीं हुआ है।
फ्रेंड्स, ये हो गई हमारी डिटॉक्स ड्रिंक। यही ड्रिंक आपको आपके लंच के आधे घंटे के बाद लेनी है, इससे आपका डाइजेशन अच्छा रहता है। अभी मौसम भी थोड़ा-थोड़ा जैसे ठंडा हो रहा है तो ये आपको अंदर से गर्मी भी देता है। तो ये हो गया हमारा लंच के बाद का टाइम। इन सारे diet plan के साथ साथ जो चीज़ें मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताई थी कि आप स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं या कोई दवाई अगर आप खा रहे हैं तो उसकी वजह से बेली फैट बढ़ सकता है, उन चीज़ों का भी आप ध्यान रखना, अपनी स्लीप क्वालिटी अच्छी रखना, प्लस आपका जो स्ट्रेस का लेवल है उसको थोड़ा सा कम रखो। इतना टेंशन क्या लेनी पड़ी है, जितना हो सके ठंडे दिमाग से रहिए, हंसते मुस्कुराते खुश रहिए, शरीर भी आपका ठीक रहेगा। ठीक है, ये हमने अपना एक हर्बल ड्रिंक ले लिया लंच के बाद। अब आ जाते हैं इवनिंग स्नैक्स पे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप अपने इवनिंग स्नैक्स लीजिए, ज़रूरत नहीं लगे तो आप इसको पूरी तरह से स्किप कर सकते हो। इवनिंग स्नैक्स में आपको क्या लेना है, अगर आपने सुबह फ्रूट नहीं खाया है तो इस वक्त आप कोई भी एक फ्रूट खा सकते हैं, आ, या फिर आप 20 से 25 ग्राम तक आप मखाने खा सकते हैं, या एक आधे कप के आसपास आप भुना चना आप ले सकते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा इवनिंग स्नैक्स। अब आ जाते हैं सबसे ज़रूरी हमारे डिनर पे। देखो, अगर बेली फैट कम करना है तो आपको डिनर से कार्बोहाइड्रेट आपको हटाना पड़ेगा और इसको फाइबर रिच बनाना पड़ेगा। फाइबर रिच कैसे बनाना है? फाइबर रिच बनाने के लिए तीन रेसिपीज मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, इनका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के लास्ट में दे दूंगी, साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, एक बार चेकआउट आप जरूर करना। इन तीन में से कोई भी एक ऑप्शन आप अपने डिनर में ले सकते हो जो आपको अच्छा लगे, जो आपको टेस्टी लगे। सिर्फ 10 दिन आप ये diet plan फॉलो करके देखना, आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। साथ में आधे घंटे का आप कोई भी एक फिजिकल एक्टिविटी, जैसे आप जुम्बा कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, वॉकिंग, रनिंग, कुछ भी आप कीजिए, आधे घंटे का एक इंटेंस एक्सरसाइज सेशन आप जरूर कीजिए, इससे भी आपका जो बेली फैट है वो रिड्यूस होगा। अब हमने अपना डिनर ले लिया। डिनर के बाद रात को सोते वक्त आपको लेना है एक कप ग्रीन टी, या फिर जो हर्बल ड्रिंक आपने अभी लंच के बाद में पी थी वो सेम ड्रिंक आपको एक कप अपने लंच के डिनर के बाद में लेना है। क्या चीज़ें इस diet plan में आपको नहीं खानी है? ज़्यादा ऑयली खाना आपको नहीं खाना है, दूध आपको नहीं पीना है इस diet प्लान को फॉलो करते वक्त, दही आप डेफिनेटली ले सकते हैं या फिर छाछ आप ले सकते हैं, ठीक है, पनीर भी आप ले सकते हैं, लेकिन दूध आपको इस diet प्लान में नहीं पीना है, ठीक है। साथ में कम से कम तीन से साढ़े तीन ग्लास पानी ज़रूर पीजिए और आपको कॉन्स्टिपेशन ना हो इस बात का भी ध्यान ज़रूर रखिए। तो कौन-कौन इस diet प्लान को फॉलो करने वाला है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आपको मेरी सबसे अच्छी रेसिपी कौन सी लगी वो भी आप मुझे ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, फिट रहिए। Thank you.